नमस्कार मित्रों, आप सभी लोगों का UDAAN THE FLY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। यदि वीडियो के दौरान किसी भी प्रकार का एडवर्टीजमेंट आता है तो आप लोग उसे पूरा देखें, उसे स्किप ना करें। और यदि किसी प्रकार का सुझाव है तो उसे आप अवश्य दें, उस पर उचित विचार किया जाएगा। हम लोग पिछले टॉपिक में जो मिनरल्स हैं उसके अंतर्गत धात्विक और आधात्विक का डिटेल में डिस्कशन किया है। आज जो ईंधन से संबंधित मिनरल्स हैं उस पर हम डिस्कशन करेंगे। इसके अंतर्गत हम तीन पार्ट को डिस्कस करेंगे। सबसे पहला होगा इसमें कोयले का डिस्कशन होगा, उसके बाद जो डीजल और पेट्रोलियम है और गैस, तीन टॉपिक को हम लोग डिस्कस करेंगे। और फिर इसके अलावा जब हम आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पर कुछ आ, कह सकते हैं आणविक ईंधन होते हैं, उस पर डिस्कशन होगा। तो आइए सबसे पहले जानने का प्रयास करते हैं कि जो ईंधन से संबंधित मिनरल्स हैं उसके अंतर्गत किसका किसका हमें अध्ययन करना है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ईंधन खनिज में मुख्य रूप से तीन पार्ट हैं। एक तो है कोयला, एक है पेट्रोलियम और तीसरा है प्राकृतिक गैस। वैसे पूरा जो ईंधन खनिज है, अगर इस जैसे मान लेते हैं अगर 100% टोटल खनिज है, कितना परसेंट है? 100%। तो 100% में से 100% में सब हैं, धात्विक हैं, अधात्विक हैं, फ्यूल हैं, सब हैं। उस 100 में से 31.23% कंट्रीब्यूशन किसका है? कोयले का है। उस 100 में से 23.73% कंट्रीब्यूशन किसका है? पेट्रोलियम का है। तथा 9.43% कंट्रीब्यूशन किसका है? गैस का है। इस प्रकार यदि तीनों को आप ऐड करें तो 100 में से लगभग 67% योगदान इसी फ्यूल मिनरल्स का है। किसका है? फ्यूल मिनरल्स का है। तो आपको शुरू में ही बता दिया गया था कि जो ईंधन खनिज होते हैं, टोटल खनिज का लगभग 67% इन्हीं का कंट्रीब्यूशन है। तो ये तो पहला हो गया कि ईंधन खनिज में मुख्य रूप से कितने को पढ़ना है? तीन को, कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। फिर हम बात करते हैं कि इसमें सबसे पहला जो हमारा खनिज है उसका नाम है कोयला। तो हम लोग पहले कोयले पर अध्ययन करेंगे, फिर पेट्रोलियम, फिर प्राकृतिक गैस पर। तो यहाँ पर अगर हम कोयले की बात करें तो कोयला प्रमुख रूप से चार प्रकार का होता है। कितने प्रकार के कोयले होते हैं? चार प्रकार के होते हैं। इसमें जो सबसे बेहतर क्वालिटी का कोयला होता है, उसका नाम है एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट सबसे उच्च क्वालिटी का कोयला होता है। इसमें कार्बन का जो कंटेंट है वह लगभग लगभग 80 से 95% तक होता है। 80 से 95% तक कार्बन की मात्रा होती है किसमें? एंथ्रेसाइट में। तो जिस कोयले में कार्बन की मात्रा जितनी ज़्यादा होगी वह कोयला उतनी ही अच्छी क्वालिटी का माना जाता है। तो एंथ्रेसाइट में कार्बन की मात्रा सबसे ज़्यादा है, इसलिए एंथ्रेसाइट सबसे उच्च क्वालिटी का कोयला माना जाता है। हाँ, इसका अगर देखा जाए वितरण कहाँ पे ये कोयले पाए जाते हैं, वैसे जितने भी कोयले हैं ये सब अवसादी चट्टानों में ही पाए जाते हैं, लेकिन उसमें भी कुछ कोयले हैं जो गोंडवाना क्रम की अवसादी चट्टान में पाए जाते हैं और कुछ हैं जो टर्शियरी काल की अवसादी चट्टानों में ट्रैप हैं। तो जो यहाँ पर एंथ्रेसाइट कोयला है यह टर्शियरी युगीन की जो चट्टान है उसमें ट्रैप है, जिसका विस्तार अगर आप देखें तो जम्मू कश्मीर है जो टर्शियरी पीरियड का कोयला है, लेकिन सबसे उच्च क्वालिटी का है। तो अगर पूरे भारत में कोयले की हम बात करें कि पूरे भारत में अगर मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट कोयला है, कितना परसेंट कोयला है? हंड्रेड परसेंट कोयला, तो उसका टू परसेंट कितना? उसका टू परसेंट कहाँ से प्राप्त किया जाता है? इस जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, या आप यूँ कह सकते हैं कि भारत में मान लेते हैं टोटल कोयले का अगर भंडार है हंड्रेड परसेंट, तो उसमें से टू परसेंट भंडार किसका है? एंथ्रेसाइट का है। लेकिन एंथ्रेसाइट का सबसे ज़्यादा स्टोरेज कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है। किस क्रम की चट्टान में है? टर्शियरी युगीन की। टर्शियरी युगीन यानी जो हिमालय रूपी नवबलित पर्वत है उसमें इसके प्रमाण पाए जाते हैं या उसमें इसके भंडार पाए जाते हैं। शेष जो 98% कोयला है वह किस रूप में भारत में विद्यमान है? तो ध्यान रखिएगा वह है बिटुमिनस। कैसा कोयला है? बिटुमिनस। लेकिन सबसे बेहतर कौन है? एंथ्रेसाइट। तो यहां पर अगर हम बात करें दूसरे नंबर का जो उच्च क्वालिटी का कोयला है उसका नाम है बिटुमिनस टाइप का कोयला। बिटुमिनस टाइप का जो कोयला होता है इसमें कार्बन की मात्रा है 55 से लेकर के पैंसठ परसेंट। यह सेकेंड हाईएस्ट क्वालिटी का कोयला है। भारत में यही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और पूरे भारत में जितना भी कोयला भंडार है उसका 98% भंडार बिटुमिनस टाइप के कोयले का है। किसका है? बिटुमिनस टाइप के कोयले का। 2% किसका है? एंथ्रेसाइट का। लेकिन बहुत कम मात्रा में, या अगर कुछ है भी तो उसका हम लोग यूज नहीं करते हैं। कौन सा है? लिग्नाइट और पीट पाए जाते हैं, लेकिन इनका हम लोग ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं। इस्तेमाल किसका होता है? या तो एंथ्रेसाइट या तो बिटुमिनस टाइप का। एंथ्रेसाइट कितना है? पूरे क्षमता का 2%, जबकि बिटुमिनस कितना है? पूरे क्षमता का 98%। एंथ्रेसाइट सबसे उच्च क्वालिटी का है, बिटुमिनस सेकेंड हाईएस्ट क्वालिटी का कोयला है, जिसमें कार्बन की मात्रा 55 से लेकर के 65% होती है। फिर अगर इसका हम विस्तार देखें कि यह किस क्रम की चट्टान में पाया जाता है, तो यह गोंडवाना क्रम की चट्टानों में ट्रैप है। यह गोंडवाना क्रम वही था जो अतीत में पहले अफ्रीका से अलग होकर के उत्तर और पूर्व की तरफ आगे बढ़ा। विषुवत रेखा के सहारे जब ये आगे बढ़ा है तो वहां पर विषुवत रेखीय प्रदेश के जो घने जंगल थे वही गोंडवाना क्रम की बेसिन में ट्रैप हो गए हैं, जिससे आज वहां पर कोयले का निक्षेप हमें देखने को मिलता है। तो यह गोंडवाना क्रम की चट्टान में पाए जाते हैं। कौन सा कोयला? बिटुमिनस टाइप का कोयला। और पूरे भारत की क्षमता का कितना है ये? 98%। एंथ्रेसाइट किस क्रम की चट्टान में है? टर्शियरी युगीन की। और टर्शियरी कहाँ पर है? हिमालयी क्षेत्र में, खास करके जम्मू कश्मीर में, जहां पर यानी यह एंथ्रेसाइट पूरे कोयले भंडार का कितना परसेंट है? 2% है। तीसरे नंबर का जो उच्च क्वालिटी का कोयला है उसका नाम है लिग्नाइट। क्या नाम है? लिग्नाइट। आपसे कभी-कभी पूछा जाता है सबसे उच्च क्वालिटी का कोयला कौन सा है, सबसे निम्न क्वालिटी का कोयला कौन सा है, तो नाम याद रखिएगा। एंथ्रेसाइट सबसे हाईएस्ट क्वालिटी है, सेकेंड नंबर पर है बिटुमिनस, भारत में यही सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तीसरे नंबर पर है लिग्नाइट, इसी को हम एक नाम और देते हैं भूरा कोयला। क्या कहते हैं? भूरा कोयला। इसमें कार्बन का मात्रा कम होती है। कितना परसेंट है? लगभग 45 से 55% तक कार्बन इसमें पाए जाते हैं। अगर इसका हम भंडार देखें कि कहाँ कहाँ पर है, तो तमिलनाडु में इसके कुछ भंडार पाए जाते हैं, कुछ राजस्थान में है, मेघालय में है, असम में है और पश्चिम बंगाल में है। ठीक है, लेकिन मात्रा इनकी कम है और क्वालिटी भी इनकी कम है। तीसरे नंबर, चौथे नंबर का जो कोयला है वह है पीट। पीट कोयला ज़्यादातर तराई क्षेत्र में मिलता है और इसमें जल की मात्रा ज़्यादा होती है, यानी यह ड्राई फॉर्म में नहीं पाए जाते हैं, जल योजित फॉर्म में पाए जाते हैं, यानी इसमें जल मिक्स होता है। ठीक है, ड्राई नहीं होता है। यह पीट टाइप का कोयला है, ज़्यादातर तराई बेल्ट में पाया जाता है, जो शिवालिक से सटा हुआ यूपी या बिहार के उत्तरी सेक्शन है, वहां पर ये निक्षेप इसके पाए जाते हैं। लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी लो होती है। क्यों? क्योंकि कार्बन की मात्रा भी सबसे कम होती है, इसलिए इसका इस्तेमाल हम लोग औद्योगिक दृष्टिकोण से बहुत कम करते हैं। लेकिन फिर भी यह चौथा प्रकार का कोयला जिसको हम कहते हैं पीट कोयला, इसमें सर्वाधिक आर्द्रता होती है। आर्द्रता मतलब जल की मात्रा सबसे ज्यादा होती है और कहां पाया जाता है? तराई बेल्ट में। तो कुछ बातें तो स्पष्ट हो गई होंगी। कोयला चार प्रकार का, सबसे अच्छी क्वालिटी का एंथ्रेसाइट जो टर्शियरी युगीन अवसादी चट्टान में पाया जाता है और इसका मुख्य भंडार कहां पर है? जम्मू कश्मीर में है। दूसरे नंबर का कोयला कौन सा है? बिटुमिनस टाइप का, जो किस क्रम की चट्टान पाया जाता है? गोंडवाना क्रम की अवसादी चट्टान में पाया जाता है। तीसरे नंबर का कौन है? लिग्नाइट है और इसका ज़्यादातर भंडार कहाँ पर आप देखेंगे? उसमें राजस्थान भी है, तमिलनाडु भी है, तो ज़्यादातर इसका तमिलनाडु में हम लोग भंडार देखेंगे आगे। तीसरे नंबर का कोयला है आ, पीट टाइप का, जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में आर्द्रता या जल की मात्रा पाई जाती है और ये कहाँ मिलेगा? तराई क्षेत्र में, जो शिवालिक का दक्षिणी तथा बिहार और यूपी का उत्तरी भाग है। फिर हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कोयले का इस्तेमाल हम लोग करते कहाँ हैं। तो कोयले का इस्तेमाल अगर हम देखें कि व्यावसायिक दृष्टि से इनका खपत जो होता है किस सेक्शन में कितना होता है, यही देखना है। तो सबसे ज़्यादा इसका हम लोग उपयोग करते हैं कहाँ पर? विद्युत क्षेत्र में, यानी विद्युत को पैदा करने में हम लोग सबसे ज़्यादा कोयले का इस्तेमाल करते हैं। कितना परसेंट करते हैं? लगभग 80 परसेंट। मानी कोयला जितना भी हो रहा है उस कोयले का लगभग 80 परसेंट हम लोग इस्तेमाल कहाँ कर देते हैं? बिजली बनाने में कर देते हैं। लगभग दो परसेंट हम लोग कोयले का इस्तेमाल करते हैं इस्पात उद्योग में, स्टील उद्योग में करते हैं। फिर स्पंज उद्योग है, वहां पर भी हम लोग 1.2 परसेंट का इस्तेमाल करते हैं। सीमेंट उद्योग में भी 1.2 परसेंट का इस्तेमाल करते हैं। अर्थात आप यूं कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कोयले का हम लोग इस्तेमाल कहां पर करते हैं? विद्युत सेक्टर में, और दूसरे नंबर पर आता है स्टील उद्योग में। इसके अलावा शेष में और सभी हैं। तो बस मुख्य मुख्य पॉइंट आपको याद करना है। फिर हम आगे बढ़ते हैं कि अगर भंडारण के दृष्टिकोण से देखा जाए, किस दृष्टिकोण से? भंडारण के दृष्टिकोण से देखा जाए तो भारत का विश्व में फिफ्थ रैंक है, फिफ्थ रैंक है। फिर अगर हम का बात करें कि अगर उत्पादन के दृष्टिकोण से देखा जाए, भंडारण अलग होता है और उत्पादन अलग होता है। भंडारण भारत में जितना है, अगर विश्व रैंकिंग देखा जाए तो वहां पर फिफ्थ प्लेस पर आता है। लेकिन अगर प्रोडक्शन के लेवल पर देखा जाए, क्योंकि भंडार कम है लेकिन हमारा आवश्यकता ज़्यादा है, यदि मेरी आवश्यकता ज़्यादा है तो हम लोग प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं। तो प्रोडक्शन ज़्यादा करने के कारण भारत जो है प्रोडक्शन के अनुसार किस क्रम पर आता है, तो थर्ड प्लेस पर आता है। नहीं तो इसका वास्तविक जो भंडारण है वो कितना है, फिफ्थ है, लेकिन प्रोडक्शन में तीसरे स्थान पर आता है। पहले पे देखें तो चाइना है, दूसरे पे यूएस और तीसरे पे भारत है।
फिर बात करते हैं कि आधुनिक ढंग से, यानी जो हमारा मॉडर्न टेक्निक है कोयले के निष्कर्षण की, इसकी शुरुआत कहाँ की गई थी पहली बार? रानीगंज, वेस्ट बंगाल में। तो आपसे कभी कोई पूछा जाता है सबसे पहली बार मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कहाँ से हम लोग कोयले का निष्कर्षण प्रारंभ किए थे, तो उसका नाम है रानीगंज, वेस्ट बंगाल में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं कोयला खनिज जो संसाधन है यह देश का सबसे महत्वपूर्ण एवं विशाल कोयला क्षेत्र कहाँ पर है? ऊपरी दामोदर घाटी का रानीगंज क्षेत्र है। जो रानीगंज क्षेत्र आप देख रहे हैं, यह रानीगंज क्षेत्र भारत में सबसे ज्यादा कोयला प्रोडक्शन का क्षेत्र माना जाता है। तो वही कह रहा है कि देश का सबसे महत्वपूर्ण एवं विशाल कोयला क्षेत्र है। एक माने ऐसा कह रहा है कि अगर कोई एक माइन ले लिया जाए, जैसे एक पूरा एरिया ले लिया जाए तो एरिया की बात नहीं कर रहा है, किसी एक खदान से अगर सबसे ज्यादा कोयले का निष्कर्षण किया जाता है तो कौन है? रानीगंज है, वेस्ट बंगाल में है। और यहाँ से कितना परसेंट कोयले का निष्कर्षण किया जाता है? तो पूरे भारत का जितना भी कोयला है उसका 35% अकेले कोयला का निष्कर्षण इसी रानीगंज की खदान से किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगर लिग्नाइट कोयले की बात करें, अभी हम पीछे देखें तीसरे नंबर का कोयला है, तो लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक भंडार मन्नारगुड़ी तमिलनाडु में है। सबसे ज्यादा अगर पूछा जाए कि लिग्नाइट कोयला कहाँ पाया जाता है तो सीधा सीधा आंसर देना है तमिलनाडु। बिटुमिनस कोयला कहाँ पाया जाता है तो गोंडवाना क्रम की चट्टान, और गोंडवाना क्रम की चट्टान कहाँ पर? वही छोटा नागपुर वाला सेक्शन जो है, जहां पर दामोदर नदी है, सोन नदी है, महानदी है, उन सब सेक्शन में सबसे ज्यादा पाया जाता है। अगर आपसे एंथ्रेसाइट पूछा जाए तो कहाँ पाया जाएगा? जम्मू कश्मीर में पाया जाएगा। पीट क्रम का कोयला पूछा जाए तो कहाँ पाया जाएगा? तराई बेल्ट में पाया जाएगा। तो चार कोयले हैं और चारों के अलग-अलग क्षेत्र हैं, वहां पर कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। तो इसी की बात कर रहा है कि लिग्नाइट क्रम का जो कोयला है इसका सर्वाधिक भंडार कहां पर पाया जाता है? तमिलनाडु में। और वो भी अगर क्षेत्र पूछ लिया जाए तो उस क्षेत्र का नाम है मन्नारगुड़ी। क्या नाम है? मन्नारगुड़ी। फिर यहां पर कह रहा है कि कोल इंडिया लिमिटेड, यानी जो कोयले का निष्कर्षण, प्रोडक्शन, उसका वितरण करती है, उस कंपनी का नाम है कोल इंडिया लिमिटेड। यह भारत सरकार की कंपनी है और इस कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। कब? 1975 में। कंपनियों के बारे में आप पढ़ेंगे, मिनी रत्न है, नवरत्न है, महारत्न है, ये सारी कंपनियों के प्रकार हैं।
जो भारत सरकार की हैं, पब्लिक सेक्टर की जो कंपनियां हैं उनके बारे में एक कैटेगराइज किया जाता है, तो आप लोग इकोनॉमी में पढ़िएगा। लेकिन कोल इंडिया लिमिटेड को 1975 में ही महारत्न कंपनी का दर्जा प्रदान कर दिया गया था। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अगर हम स्टोरेज की बात करें कि भंडारण क्षमता के अनुसार भारत में किस राज्य की क्षमता सबसे ज़्यादा है, तो वहाँ पर क्रम आप देखिए, सबसे ज़्यादा भंडारण क्षमता है झारखंड में, क्योंकि छोटा नागपुर वाला सेक्शन जो गोंडवाना का ही क्रम है, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा कोयला पाया जाता है झारखंड में। दूसरे नंबर पे आप बात करें तो उड़ीसा आता है और तीसरे नंबर पे कौन आएगा? छत्तीसगढ़। तो सबसे ज़्यादा कोयले का भंडार उड़ीसा में है, उड़ीसा नहीं झारखंड में है, दूसरे नंबर पर उड़ीसा है और तीसरे नंबर पर छत्तीसगढ़। लेकिन अगर प्रोडक्शन के क्रम में देखें, किस क्रम में देखें, प्रोडक्शन में कि किसका प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है, तो प्रोडक्शन का क्रम कभी-कभी बदल जाता है, जबकि भंडारण का क्रम तो नहीं बदलता, लेकिन प्रोडक्शन का क्रम बदल जाता है, क्योंकि प्रोडक्शन में मानव की क्षमता का योगदान होता है और सरकार की नीतियों का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है छत्तीसगढ़ का, जिसका भंडारण में तीसरा रैंक है। कौन सा रैंक है? तीसरा। दूसरे नंबर पर है झारखंड और तीसरे नंबर पर है उड़ीसा। यानी लास्ट वाले को शुरू में कर दो, बाकी सब कुछ सेम है। ठीक है। अगर हम बात करें कि भारत में सर्वाधिक कोयला की खान कहां पर पाई जाती है, तो उसका नाम है झारखंड। झारखंड में सबसे ज्यादा कोयला है, लेकिन अगर किसी एक खान से पूछा जाए सबसे ज्यादा कोयला कहां से पाया जाता है, तो है रानीगंज, वेस्ट बंगाल में। इकलौती खान है जहां से पूरे भारत का 35% कोयला निकलता है। लेकिन अगर कोयले का देखा जाए सबसे ज्यादा भंडार कहां पर है, तो उसका नाम है झारखंड। फिर आप आगे बढ़ते हैं तो यहां पर बात हो रही है कि जो गोंडवाना कोयला है, लिग्नाइट तो स्पष्ट हो गया <clears throat> तमिलनाडु में, लेकिन गोंडवाना क्रम का जो कोयला है, जिसका सर-, सबसे ज्यादा भंडारण भी भारत में है, सबसे ज्यादा प्रोडक्शन भी भारत में होता है, यह कहाँ पाया जाता है? तो हमने कहा गोंडवाना क्रम की जो चट्टान है, आप छोटा नागपुर वाले सेक्शन को देख लें, वहीं पर है, लेकिन वहां पर जो नदियां हैं उन्हीं नदी बेसिनों के नीचे, क्योंकि नदी बेसिन क्या है, यानी जब यहाँ पे भ्रंशन हुआ तो उसी भ्रंश में बहुत सारी नदियां जा रही हैं, लेकिन भ्रंशन के पश्चात वहां पर उपस्थित जो भी पेड़ पौधे थे, वो पेड़ पौधे पहले उस, अ, भ्रंशन में ट्रैप हो गए हैं और उन्हीं के ऊपर जब अवसादन हुआ तो काफ़ी ज़्यादा हाई प्रेशर और टेम्परेचर के कारण वो भी वनस्पतियां आज हमें कोयले के रूप में विद्यमान होती हैं। लेकिन जब समय बीता तो उसी बेसिन से होकर के, यानी उसी भ्रंश से होकर के नदियां बहने लगी हैं। तो वर्तमान में जहां पर नदियां हैं वहीं पर अतीत में भ्रंशन के कारण विषुवत रेखीय वन प्रदेश की वनस्पतियां ट्रैप हुई हैं, जहां पर आज कोयले का प्रचुर भंडार पाया जाता है। तो इसलिए गोंडवाना क्रम की जो चट्टाने हैं या गोंडवाना में जो कोयले का भंडार है वह ज़्यादातर नदी बेसिनों के सहारे ही पाए जाते हैं। और उसमें कौन-कौन सी नदी बेसिन है जो गोंडवाना क्रम की हैं, जो छोटा नागपुर वाले सेक्शन से बिलोंग करती हैं, उसमें है सबसे पहला तो छोटा नागपुर वाला सेक्शन है, ये भी गोंडवाना क्रम का ही पार्ट है। दूसरे नंबर पे आप देखें तो सोन नदी है, सोन नदी भी गोंडवाना क्रम की ही पार्ट है। तीसरे नंबर पे आप बात करें तो यहाँ पर महानदी बेसिन है, ये भी गोंडवाना क्रम की है। चौथे नंबर पे आप बात करते हैं तो वहां पर है गोदावरी। तो तीन नदियां हैं और एक क्षेत्र है। छोटा नागपुर ये भी गोंडवाना क्रम में है, सोन नदी ये भी गोंडवाना क्रम में ही है, महानदी भी है और गोदावरी भी है। तो इन चार सेक्शनों में प्रमुख रूप से गोंडवाना क्रम के कोयले पाए जाते हैं। तो सबसे पहले इसमें किसको देखना है? छोटा नागपुर देखना है, फिर सोन नदी देखना है कि सोन नदी सेक्शन में कौन-कौन से भंडार हैं, महानदी सेक्शन में कौन-कौन से भंडार हैं और गोदावरी बेसिन में कौन-कौन से भंडार पाए जाते हैं। तो सबसे पहले किसको देखेंगे? छोटा नागपुर। तो छोटा नागपुर काफी विस्तृत क्षेत्र में है, इसका विस्तार आप देखेंगे वेस्ट बंगाल में भी है, झारखंड में भी है, उड़ीसा में भी है। तो उसी की बात कर रहा है कि जो छोटा नागपुर वाला सेक्शन है, छोटा नागपुर वाली जो खान है, यह कहाँ कहाँ पर है? तो इसका विस्तार तो है झारखंड में, उड़ीसा में, वेस्ट बंगाल में और छत्तीसगढ़ में, चार राज्यों में है, क्योंकि हम पहले ही छोटा नागपुर पढ़ चुके हैं, जिसमें एक है छोटा नागपुर जिसका राजमहल हजारीबाग, पारस हजारीबाग और रांची का पठार। तो यहाँ पर झारखंड राज्य आता है, उड़ीसा आता है, छत्तीसगढ़ आता है और वेस्ट बंगाल आता है। लेकिन इस सेक्शन में, छोटा नागपुर वाले सेक्शन में कौन सी नदी है जिस नदी के सहारे, हमने कहा नदी के सहारे ही कोयले पाए जाएंगे, तो नदी कौन सी है उन सेक्शनों में छोटा नागपुर वाले में? तो दामोदर है। कौन है? दामोदर है। प्रमुख नदी कौन है? दामोदर। और दूसरे नंबर पे आएगी ब्राह्मणी, सुवर्ण रेखा भी है, लेकिन जहां पर कोयले का भंडार है उसी की बात होगी। तो सबसे ज्यादा कोयले का भंडार इस दामोदर नदी घाटी के सहारे या दामोदर नदी बेसिन के सहारे पाया जाता है, जो छोटा नागपुर वाले सेक्शन में है। तो यहां पर छोटा नागपुर वाले में जो दामोदर नदी बेसिन है वहां पर भी आप देखेंगे कुछ रानीगंज में है जो वेस्ट बंगाल में है। कहां पर है? रानीगंज, वेस्ट बंगाल। दामोदर वाला वो भी सेक्शन है। और कौन सा है? दामोदर नदी झारखंड से चूंकि निकलती है, तो झारखंड में कौन कौन से क्षेत्र आ जाते हैं? तो झरिया है, कौन है? झरिया है, गिरिडीह है और बोकारो है। तो झारखंड में तीन प्रमुख खाने हैं जो दामोदर नदी बेसिन से बिलोंग करती हैं। एक तो है झरिया, एक है गिरिडीह और एक है बोकारो। और इसी दामोदर नदी से संबंधित एक और क्षेत्र जिसका नाम है रानीगंज, कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में, जो पूरे भारत का सबसे ज़्यादा कोयले का प्रोडक्शन करता है।
अगर हम बात करें इस छोटा नागपुर सेक्शन के जो दूसरी बेसिन है उसका नाम है ब्राह्मणी। कौन सा नाम है? ब्राह्मणी। पहला नाम कौन सा था? दामोदर। तो दामोदर में दो क्षेत्र आ गए, एक तो वेस्ट बंगाल वाला और दूसरा आ गया आपका झारखंड वाला। ब्राह्मणी की अगर बात करें तो ब्राह्मणी में एक सेक्शन आता है जिसका नाम है उड़ीसा, और वहां पर कौन सी आ, खान है तो उसका नाम है तलचर। तो उड़ीसा में तलचर है, वेस्ट बंगाल में रानीगंज है। अगर झारखंड में बात करें तो वहां पर बोकारो है, झरिया है और गिरिडीह है। ठीक है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब देख लेते हैं कि जो गोंडवाना कोयले की प्रमुख खान है उसमें तो हमने कहा चार पार्ट था, एक छोटा नागपुर, तो छोटा नागपुर में दामोदर बेसिन के सहारे भी कोयले पाए गए हैं और ब्राह्मणी के सहारे भी कोयले पाए गए हैं। तो गोंडवाना में चार भाग, एक छोटा नागपुर, एक सोन नदी बेसिन, एक महानदी बेसिन और एक गोदावरी बेसिन। छोटा नागपुर में भी दो नदियां हैं, एक दामोदर है और एक ब्राह्मणी है। दामोदर में भी दो सेक्शन, एक वेस्ट बंगाल में, एक झारखंड में। ब्राह्मणी में कौन है? उड़ीसा है। तो अगला जो सेक्शन रहता है वो क्या है? सोन नदी का है। तो सोन नदी में भी गोंडवाना क्रम की है। तो सोन नदी का कहां कहां पर कौन कौन सा सेक्शन है उसी की बात कर रहा है। तो सोन नदी एमपी में भी है। कहां पर है? एमपी में। चूंकि सोन नदी हम लोग पढ़े हैं, कहां से निकलती है आप लोग जाके देखिएगा, शहडोल जिला है। कौन सा जिला है? शहडोल जिला है जहां से निकलती है, और वो कहां पर है? एमपी में। तो एमपी में सोन नदी वाले सेक्शन में दो क्षेत्र हैं, एक का नाम है सिंगरौली, क्या नाम है? सिंगरौली, और एक का नाम है सुहागपुर। लेकिन सोन नदी छत्तीसगढ़ में क्योंकि अमरकंटक के क्षेत्र से निकलती है तो वहां पर भी इसके कुछ क्षेत्र पाए जाते हैं जहां पर कोयले का निक्षेप है। उसमें है तातापानी और रामकोला। तो छत्तीसगढ़ में दो सेक्शन है सोन नदी से संबंधित जहां पर कोयले का भंडार है, तातापानी और रामकोला। मध्य प्रदेश में दो है, सिंगरौली और सुहागपुर, जो सोन नदी बेसिन से संबंधित है। फिर अगली नदी हमारी है महानदी। कौन सी है? महानदी। महानदी में अगर आप बात करें तो यहां पर है कोरबा। महानदी की उत्पत्ति वैसे अमरकंटक से ही होता है, लेकिन वहां पर आप देखेंगे धमतरी जिला है, सिहावा पहाड़ी है छत्तीसगढ़ में, तो वहां से होता है। तो इसलिए छत्तीसगढ़ में ही एक प्रमुख कोयले का भंडार है जिसका नाम है कोरबा, और यह किस नदी बेसिन से संबंधित है? महानदी। महानदी किसका पार्ट है? गोंडवाना का। तो गोंडवाना बार बार रिवीजन करिएगा। गोंडवाना में चार क्षेत्र हैं, छोटा नागपुर, सोन नदी, महानदी और गोदावरी। छोटा नागपुर में भी एक है दामोदर और एक है ब्राह्मणी।
सोन नदी का ज़्यादातर विस्तार आप कहाँ देख रहे हैं? मध्य प्रदेश में है, दो क्षेत्र, सिंगरौली है और दूसरा है सुहागपुर। छत्तीसगढ़ में कौन है? तातापानी है, रामकोला है। महानदी की बात करें तो यह छत्तीसगढ़ में है। कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में। और साइट का क्या नाम है? कोरबा साइट है। अगला हमारा क्षेत्र है गोदावरी नदी बेसिन। अगर गोदावरी नदी बेसिन की बात करें तो गोदावरी नदी बेसिन भी गोंडवाना क्रम के ही कालक्रम की बात है। यहाँ की जो खान है उसका नाम है सिंगरैनी। क्या नाम है? सिंगरैनी। दोनों नाम में अंतर है, यहाँ पर सिंगरैनी है, यहाँ पर सिंगरौली है। तो दोनों नाम को याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि सिंगरैनी के स्थान पर सिंगरौली और सिंगरौली के स्थान पर सिंगरैनी, ऐसा नहीं। सिंगरौली मध्य प्रदेश में है, जबकि सिंगरैनी कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, सिंगरैनी किस नदी बेसिन से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा गोदावरी से है। और सिंगरौली किससे संबंधित है? तो सोन नदी से संबंधित है। तो आपको किसी भी रूप में कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, लेकिन आप बड़े प्रेम से याद करिएगा, याद हो जाएगा कि गोंडवाना क्रम की जो चट्टान है, यानी बिटुमिनस टाइप का जो कोयला है, या गोंडवाना क्रम की चट्टान में पाया जाता है। गोंडवाना क्रम की चट्टान के चार क्षेत्र हैं। सबसे पहला है छोटा नागपुर। छोटा नागपुर में दो नदी है, दामोदर नदी है, ब्राह्मणी नदी है। दामोदर नदी में भी वेस्ट बंगाल है और आपका देखेंगे वहाँ पर झारखंड है। फिर आप ब्राह्मणी आ जाते हैं, ब्राह्मणी में कौन है? उड़ीसा है। फिर आ जाते हैं सोन नदी, सोन नदी में भी मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है। उसके बाद आप आ जाते हैं महानदी में, महानदी में प्रमुख रूप से छत्तीसगढ़ है। और तीसरे नंबर पे या चौथे नंबर पे आ जाती है गोदावरी, और गोदावरी का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। क्षेत्र का नाम है सिंगरैनी। तो आप याद करिएगा, याद हो जाएगा। जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे उतने आसानी से याद हो जाएगा। बार बार रिवीजन करिएगा, एक बार में नहीं समझ में आएगा, दो बार वीडियो देखिएगा, तीन बार देखिएगा, लेकिन याद कर लीजिएगा, क्योंकि प्रश्न पूछा ही जाता है। और सेक्शन आपके लिए थोड़ा हो सकता है उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कोयले का सेक्शन, इस्पात का सेक्शन, पेट्रोलियम का सेक्शन, प्राकृतिक गैस का सेक्शन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है एग्जाम के दृष्टिकोण से। <coughs> फिर हम बात करें कोयला खनिज संसाधन जो टर्शियरी युगीन वाला है। टर्शियरी युगीन यानी एंथ्रेसाइट, इसका भंडार कहां पर है? जम्मू कश्मीर में। <coughs> लिग्नाइट वाला नेवेली तमिलनाडु में है। फिर <coughs> और कहां पर है? माकुम असम है तथा पालना राजस्थान में है।